मालवन है माध जन्मगाव। वयाची पहली 22 वर्चव में मालवनात होतो। माध शिक्षन मालवनला धाल। पहला वर्तवान पत्र में मालवनात चखाड़। आणी त्यामणे मालवन माध निरतीशे प्रेम है। मालवनला गेले आज 7-8 वर्चया पुरुवी। मालवन रहाव। मालवन चा तीन पिढ़े माध नंतरिश्म वर्लोकां चा धाले आणी एकद मन्सचे आजोवचे आठवणे मितेला थांतो। मत्याला इखुब आनन्द अपरूप सवाट। अणी एकुंट्या गावात मिखुब रहाम्तो। मालवन चा गावरम में ही आएत। कोकनात ला समुद्र के नरा भार तांगला है। इतले बाकीते आपन समुद्र के नरे बगितले की लक्स्या थेत। आद लाहन पड़ा पसुद तितत वाडला मिडे त्या तो वैशिष्ट्य समदले नहोत। आता अलीकडे मत रहे आंतरीकी करना मुळे अनि तया समुद्रात अनेक प्रकरत काही प्रदूशन वगरे है देहोत। तया मुळे पुर्वीच हरके ते आकर्शे गते रहायलेल नेत। पन मालवन पुर्त महनायता जाला दर। तर मालवन ला दानडी, देवली, हादो काय भागा है समुद्रकेनारे था। तिरसे समुद्रकेनारे अधुने अतिशे तांगले प्रकर्चत। मालवन तो ऐश्वर है मुझे सिंधुदुर्ग। मध्यंतरी एक पूल बांधावा और पुला बरुन माँ चिंधुर्ग। असा एक बूट निगाला होता, तेला मी विरोथ केला, कारण माधामन नासा है कि होडितुन किल्ल्य और दन अतला दो आननद है तो एकतर हिरावन गेतला दाईल। अनि सिंधुर्ग केले तो जे वैशिष्ट है ते नाहिस होईल। ति थमागेश्ट होतील, होटेल होतील। अनि तैची जीका आच्ची गम्मत है ती रहनार। और मालवनतली तौहान एक आठ्वन समत हो तो गम्तिदार, कि त्या दिवश्टी कोणी ही ब्राह्मन वापण ब्राह्मार ब्राह्मन करना या होट तो तेला चार्ण समत चार्ण होटց थे और जार जार हने गयाएचे, यह गम दीजे आट खट